मैं राजकी एमहाविद्याले अजमीर के भौतिक विभाग से अनियल गुपता कल हमने पोटेंशियल बेरियर का आर्टिकिल अध्यन प्रारम किया था और उस आर्टिकिल में मैंने बतलाया था कि हम फिजिक्स में जितनी भी पोटेंशियल प्रॉलम्स कर रहे हैं इन सभी प्रॉलम्स की बहुत इंपोर्टेंस हैं क्योंकि फिजिक्स में जहां भी इसकी एप्लिकेशन्स हैं वो एप्लिकेशन्स को हम ये पोटेंशियल प्रॉलम्स बहुत मतदगार है उधारन के लिए मैंने आपको बताया था कि पोटेंशियल स्टेप केस में E less than B0 केस में किस प्रकार से जो ट्रांस्मिशन प्रॉलिटी है वह है मैटल के केस में बैलेंस इलेक्टरॉन के मुवमेंट को बताती है उसी प्रकार से पोटेंशियल बैरियर की जो प्रॉलम है यह है रेडियो एक्टिब नुकलेस से अलफा पार्टिकल के डिके को समझाती है तो सुपर कंडेक्टिबिटी में जोसेफन इफेक्ट को भी समझा सकती है कल हमने E greater than B case में यह लिया था कि E greater than B zero, B zero potential barrier height है तो उस case में reflection और transmission probability exist करती है और दोनों के मान non zero होते हैं और यदि हम दोनों को जोड़ें P r plus P t ग्याद करें तो इसका मान एक निकल के आता है तो इस प्रकार से इस case में भी conservation of probability flux establishment होता है अब हम थोड़ा सा इस case को फिर revise करते हैं suppose if E approaches B zero तो उस case में transmission probability किस प्रकार से change होगी देखेगा numerator denominator denominator दोनों में हमने 4 k1 k2 square का भाग दिया और k1 k2 की values को substitute किया तो इस प्रकार की expression transmission probability के लिए मिल रही है और जब हम इसे simplified कर रहे है तो यह expression रह गई है 1 upon 1 plus B zero sin square k2 A upon 4 E minus B zero हम जानते हैं जब limit theta approaches zero होती है तो उस case में sin theta का मान theta होता है और चोकि इस case में E approaches B zero है इसलिए sin k2 A k2 A के बराबर हो जाएगा इस प्रकार का मान का प्रियोग करते हुए k2 का मान रखें और हम transmission probability का जो मान निकाल लेते हैं वह मान निकल के आता है 1 upon 1 plus M B zero square M B zero A square by two H cross square और इस expression को मैंने six equation से मार किया है खास बात क्या है कि इस case में हम देख रहे हैं transmission probability का जो मान है वो एक से कम है मान लीजेगा मुझे transmission probability का मान एक चाहिए तो एक चाहिए इसका आर्थ है k2 A बराबर n pi होना चाहिए और k2 A बराबर n pi होगा sin n pi zero हो जाएगा तो उस case में transmission probability का मान एक हमें मिल सकेगा इसलिए जो potential barrier बिर्थ है A is equals to n pi by k2 और इसमें k2 का मान रखें k2 का मान रखने पर हम debrogly concept को यूज कर रहे हैं और debrogly concept को यूज करके जो potential barrier बिर्थ निकलती है बो निकलती है A is equals to n of pi by 2 तो इस condition पर transmission probability का मान एक प्राप्त हो जाता है यह है एक perfect transmission की condition मिलती है और इसका अर्थ है कि जो barrier बिर्थ है it is the integral multifill of half of babe length and it is used for stub matching in babe guide कई जगे पर खासतोर से आर्मी बगेर में हम चाते हैं कि जो signal है वो perfect transmit हो किसी प्रकार की उसमें standing babe pattern या reflection नहीं होना चाहिए उस case में यह condition बहुत काम की है potential barrier का जो प्रमुख importance है जिसके लिए हम इसको discuss कर रहे हैं वो case है e less than b0 और e less than b0 case में हम transmission probability देखना चाहते हैं अब आप प्रारम से तीनों बातों को याद कीजेगा तो यदि e less than b0 है तो उस case में k1 का मान समान रहेगा क्योंकि उसमें b0 है नहीं लेकिन k2 के मान में परिवर्तन होगा और k2 के मान में जो परिवर्तन है वो है मान हो जाएगा k2 is equals to iota k' जहांपर k' का मान है 2m by h cross square b0 minus a उन्हें ध्यान देखने की बात है कि फर्स्ट रीजन और थर्ड रीजन का बेव फंक्शन एजिटीज रहेगा यदावत रहेगा जबकि सेकंड छेतर का जो बेव फंक्शन है वह हैं मोडिफाइड हो जाएगा क्योंकि k2 is equals to iota k' है और इस प्रकार से si2 ये बेव si2 में change हो गया है और probability density अगर हम निकालें तो magnitude of si2 square आएगा तो जिस प्रकार से हमने e greater than b0 case में किया था बिल्कुल उसी प्रकार से अब हम इस case में भी transmission probability को determine करते हैं determine करने के लिए जैसे हमने fya महाँ पर लिया था वो यहाँ पर भी लेते हैं और इस expression में हमें change करना पड़ेगा क्योंकि k1 as it is है k2 का मान आयोटा k' हो गया है तो इसलिए k2 का मान आयोटा k' रखा और फिर हम sign और cos के formula यूज़ कर रहे हैं और हमको b by fya का जो मान मिल रहा ह है वह मान है जरा द्यान से देखेगा 4 iota k1 k' a k' e की पावर माइनस आयोटा a k1 divided by 4 iota k1 k' cos hyperbolic k' a plus 2 k1 square minus k' square sin hyperbolic k' a तो जिस प्रकार से हमने e greater than b0 case में transmission probability का मान निकाला था बिलकुल उसी प्रकार से यहाँ पर भी हम transmission probability निकाल सकते हैं तो fya का जो मान आया है इस magnitude का square करना पड़ेगा transmission probability के लिए और जब हम इस square को करते हैं तो transmission probability का जो मान हमें मिलता है वह मान मिल रहा है 1 upon 1 plus k1 plus k' whole square divided by 4 k1 square k' square sin hyperbolic square k' a k1 और k' के मान हमको मालुम है तो हम अब अब k1 और k' की values को substitute कर सकते हैं जब हम values को substitute करते हैं तो result हमें मिलता है 1 plus b0 square sin hyperbolic square k' a upon 4e b minus b0 minus e within bracket minus 1 तो इसी प्रकार से हम reflection probability का मान भी निकाल सकते हैं और जब reflection probability निकालेंगे तो जैसे हमने e greater than b0 case किया था b by a निकालेंगे b by a का square करेंगे और फिर हम देखेंगे कि pr का जो यह मान है मिलने के बाद pr plus pt किया जाए तो e less than b0 case पर भी conservation of probability flux होता है इसका मतलब हुआ कि इस case में भी transmission probability exist कर रही है अगें transmission probability के expression से यह मान हो गया जो शुरू में हमने drive किया है burn upon burn plus b0 square sin hyperbolic square k-a upon 4e b0 minus e हम sin square की जो term है उसको खोल रहे हैं और हम यह देख रहे हैं कि चुकि e less than b0 है इसलिए k-a का मान एक से जादा होगा और इस current से e की power minus k-a 0 approach 0 की इस्तिति में होगा परणाम सरू नीचे वाला जो e की power minus k-a है इस term को हम neglect कर सकते हैं और जो हमें term मिलेगी वो होगी 1 upon 1 plus b0 square divided by 4e b0 minus e e की power 2k-a y4 again हम 1 plus है तो जो दूसरा जो term है वह है एक से बहुत जादा होगा इसलिए नीचे वाली पद में a को भी neglect कर सकते हैं और transmission probability का मान इस परकार से रह जाएगा और हम अब k-a के मान को substitute जब करते हैं तो transmission probability का जो मान हमको मिलेगा वह मान मिलेगा 16e b0 minus e upon b0 square e की power minus 2k-a यह transmission probability का मान मिला है ध्यान रहे यह transmission probability का मान e less than b0 case में मिला है इस सिद्धान्थ के आधार पर इस transmission probability के आधार पर radio active nucleus से जो alpha particle का डिके हुआ है उसको समझाया गया है और यह कार जो किया गया यह scientist गेमो की द्वारा किया गया है और चुकि हमने alpha beta gamma rays के emission देखे हैं और उस alpha कणों के बिगटन की जो प्रिक्रिया है उसको गेमो ने इसी transmission probability के आधार पर समझाया है ध्यान देख लीजेगा transmission probability का मान है transmission probability का मान finite है कम हो सकता है लेकिन यह जरूर हमें ध्यान रखना है कि transmission probability जो कुछ मिल रही है वह है बेव निचर के कारण ही मिल रही है the transmission of particle through the barrier is known as the barrier penetration this picture is also called or term as the tunnel effect please remember this picture of barrier penetration is the result entirely due to the बेव निचर of matter and intensity of the transmit particle decrease exponentially बिद्दी बिट्ट of barrier हम देख रहे हैं एकी पावर माइनस टू के डैस ए आ रहा है तो जो barrier की बिद्थ है उसके साथ ही transmission probability का मान गड़ कम हो रहा है साथ ही साथ बी जिलो स्क्वार नीचे है इसका मतलब हुआ कि जो barrier height है उस height के मान को बढ़ाने पर भी यह है मान transmission probability के मान में कमी हो रही है अब हम तीनों reason में first second third तीनों reason में जो wave function है उस wave function को हमने इस चित में दिखाया है first reason में किस प्रिकार से incident reflected है और third reason में transmit मिल रहा है हाला कि third reason में जो हमें wave function मिल रहा है उसके amplitude के मान में काफी कमी है इस प्रिकार की जो इतना है जिसको barrier penetration के रहे हैं tunnel effect के रहे हैं इसकी बहुत importance है क्योंकि emission of alpha particle reverse breakdown of semiconductor diode switching action of tunnel diode and electrical breakdown of insulator जैसे picture जैसे phenomenon को हम potential barrier के आधार पर समझा पाते हैं कल के बैख्यान में हम emission of alpha particle को प्रारम करेंगे धन्यवाद